दोस्तों, आज की हमारी रेसिपी मंदिर के बाहर जो प्रसाद में चावल मिलता है, वो वाला जो पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और ये रेसिपी शायद आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी तो एंड तक देखना और ट्राई ज़रूर करना। तो सबसे पहले कढ़ाई में हम लेंगे तेल तो करीब तीन टेबल स्पून के मैंने तेल लिया है। अब इसमें डाल रही हूँ सरसों दाना आधा चम्मच, साथ में जीरा भी डाल रही हूँ मैं आधा छोटा चम्मच। और अब इसमें हम डालेंगे करी पत्ता। इसमें मैं डाल रही हूँ दो हरी मिर्च जिसे मैंने बीच में से काट लिया था। और थोड़ा सा इसे भून लेंगे और अब इसमें हम डालेंगे प्याज। तो लंबा लंबा सा प्याज कट किया है, एक बड़े साइज़ का प्याज लिया था मैंने। प्याज को गोल्डन कलर आने तक भूनेंगे और थोड़ा सा मूंगफली भी डाल लेंगे हम इसमें। दो टेबल स्पून के करीब मूंगफली है। अगर आप चाहें तो ग्रीन पीस भी डाल सकते हो, अगर आपको वो पसंद है। जो मंदिर के बाहर होता है उसमें यूजुअली मूंगफली डाली जाती है तो मुझे बहुत पसंद है वो। तो इसमें मैंने हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डाला है थोड़ा थोड़ा हरी मिर्च हमने ऑलरेडी डाली थी तो लाल मिर्च उस हिसाब से रखी है मैंने। और अब इसमें हम डालेंगे टमाटर तो यहाँ पे दो मीडियम साइज़ टमाटर लिए हैं मैंने, जिसे चॉप कर लिया था। और अब इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ शिमला मिर्च तो एक छोटी शिमला मिर्च मैंने थोड़ी सी छोटे छोटे से पीसेस में चॉप कर ली थी। अब इसमें डालेंगे नमक और इसे तब तक भूनेंगे जब तक हमारा टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। तो दो मिनट के अंदर ये टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसमें हम डालेंगे इमली का पल्प। तो इमली जो है मैंने थोड़ी देर पहले भिगो ली थी। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा नहीं है तो गर्म पानी के अंदर सोक करना, पाँच मिनट के अंदर सोक हो जाएगी। इसका हम पल्प निकालेंगे। हाँ पानी थोड़ा रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमको पानी चाहिए एक्चुअली इसके अंदर। पल्प निकाल लिया और थोड़ा सा पानी डाला है, वापस से इसका पल्प निकाल रही हूँ। जो भी एक्स्ट्रा पल्प है सारा निकाल लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ वांगी भात मसाला बोलकर यहाँ पर साउथ में बैंगन का मसाला होता है वो वाला। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप सांभर मसाला भी इसकी जगह डाल सकते हो। तो दो चम्मच सांभर मसाला डाल देना और इसे बस दो मिनट के लिए पकाएँगे। इमली को थोड़ा सा बॉईल करेंगे और आप देख सकते हो थोड़ा सा पतला पतला सा है। ये जो है चावल डालने पे एकदम अच्छे से उसमें लपेटी बन जाती है। तो ये जो कुक्ड rice है इसमें भी मैंने नमक डाला था, इसलिए मैंने नमक तड़के में थोड़ा कम ही रखा है। तो इस जो जो बची हुई चावल हो उसका भी आप ये तड़का बना सकते हो। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है ये, हर किसी को पसंद आने वाला है। शिमला मिर्च की ये जो चावल होती है मंदिर के बाहर प्रसाद में मिलती है। तो इसे कर लेंगे हम अच्छी तरह से मिक्स और आप इसे किसी भी रायता के साथ सर्व कर सकते हो या सिंपली ऐसे भी खा सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर पसंद आ रही है तो ट्राई ज़रूर करना।